हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने Motorola Edge 20 Fusion Android माइलफोन में आप जो है Tap to Wake सेटिंग को Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं पर यह Tap to Wake सेटिंग जो है Enable करने के बाद इस सेटिंग कैसे काम करती है आज की इस वीडियो हम आपको डिटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए यहां पर जो है वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको नीचे आना है यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले का डिस्प्ले पर सेलेक्ट करना है अब आपको डिस्प्ले के इस पेज में नीचे आना है और यहां पर आपको ओफ होगी ठीक है तो आपको अपने ओफ स्क्रीन पे ही आपको डवल्क करना है यह दो लगाता है इससे होगा क्या आपको मेरी स्क्र Unity अनुद 2 फू अनुद 5-2 मोट्रोल-20 फूज है की बदे के आपके mobile phone में एनसके लिया आपको करना कैया है Mobile का Setting Page लिखेंग बनााेक्षा सेटिंगपे सेटिंग में सबसे उपर आपको यह search सैटिंग का options होगा सबसेटिंग के सेटिंग करना है अब यहाँ पर आपको search बार में tap करना है tap to wake ठीक है जो setting का name है वो आपको पूरा यहाँ पर type कर देना tap to wake ठीक है तो आपको नीचे यह option show जागा tap to wake का तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप जो है search बार में setting का name आप type करते है tap to wake ठीक है तो आपको यहाँ पर spelling mistake बिल्कुल भी नहीं कर दीक है अगर आप spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे की साइड इस तरीक से यह option show नहीं होगा बिल्कुल भी ठीक है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को continue करते है तो जब यह नीचे की side option show हो जाता है tap to wake तो इससे आपको select कर लेना है ठीक है तो इससे होता है क्या है आपका मॉयल phone जो है आपको directly setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह एक short कर तरीका इस setting को ढूंडने का